सिवान केक कॉलेज में अजीब घरी फर्मान जारी किया गया है जेड़ ए इसलामिया पिजी कॉलेज प्रमंधन ने 3 अक्टूबर को ये फर्मान जारी किया जिसमें कहा गया है कि कॉलेज केंपस में अगर 6-6छातरा एक साथ बैठे पाये या हसी मजाक करते हुए दिखे तो उनका नमंकन रद्ध कर दिया जाएगा कॉलेज का ये फर्मान सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है आपको बता दे कि पिछले दूनों किसी बात को लेकर कॉलेज की दो छात्राओं की बीच मारपीट हो गई थी माना जा रहा है कि उसी घटना को ध्यान में रखकर ये फर्मान जारी किया गया उधर कॉलेज के इंचार्ज एकबाल जावेद का ये कहना है कि कॉलेज केमपस में लड़के और लड़किया एक साथ बैठते हैं तो निूसेंस का माहौल पैदा होता है जिस वज़े से इस तरह का पत्र जारी किया गया कॉलेज में जिन छात्राओं ने मारपीट की थी उसके उपर भी कारवाई करने की प्रक्रिया चल रही है एक लेटर तीन तारीक को जारी किया गया है असल में है क्या कि जब बिहार सरकार द्वारा ये कोचिंग को बंद करने और फिर वर्ग में 75% पस्थिती की जब बात की गई है हो जाहिरै कि लड़के काफी संख्या में आ रहे हैं अब उसमें थ्वड़ा सा नियूसेंस क्रियेट हो रहा है अब में हम लोगे스 mold का काका में काम है कि पढ़ाई हो और UP TO mark पढ़ाई हो अच्छी पढ़ाई हो अरिसिप्लीन के साथ